सुजान राए शुरूतों लेके उदे मन दर एक वेराग है, एक प्रेम है, एक पावणा है अंदर दी एक तडफ है, तडफ है किसे तरीके नाल आपने आपने खोज़न दे कारदे वेच रेंदेयां होया मी उदा जेतनी लगदा कारवेच रेंदेयां होया मी उदी पढ़कना खतम नी हुंदी किसे ने उन उन दस्यापी जे तेरे मान दी पढ़कना नहीं खतम हुंदी तेरा मान टेकदा नहीं तेरा किसे काम वेच जेतनी लगदा ते फिर एक कोई हाल है तो गुरु गोबन सिंग महराई दी शर्ण वेच अनन्द पुर सेव दी तर्दी दी चलिया जाए ए मानजेड़ा साच मुझ चंचल है ए मानजेड़ा साच मुझ पढ़कदा है महराई दी पाणी ने क्या सद्ध गुरु केंदे दास दिसा खोजत मैं फिरियो जात देखियो तात सोए मानबस यावे नानका जे पूरन किर्पा होए ए मानताई वासवेच आ सकता जे गुरु दी किर्पा होए गुरु दी किर्पा तो बिनाए वासवेच नहीं आ सकता किसे ने दस्या सुजान राए जी मान दी पढ़कना नो दूर करना है ते अनन्दपुर सहब दी तर्थी ते चलिया जब ए सुजान भाई जिड़ा वैद सी जिड़ा लोकां दी इलाज करदा सी जिड़ा दुवाईया दिन्दा सी गुरु गुबन सिंग महराई दी शर्ण विच अनन्दपुर सहब दी तर्थी ते अभी है कोज दिन रह के इन्हे सद्गुरु दे दरबार नो तक्या कोज दिन रह के इन्हे गुरु गुबन सिंग महराई जी दे पारे उपकारा नो तक्या गुरु गुबिन सिंग महराई दे संबने होके बेंती करने लगया महराज ने एक गल गई सद्गुरु आखदे ने केंदे सुजान भाई जे गुरु गुबिन सिंग दो प्रेम लेना है जे गुरु गुबिन सिंग महराई दे बक्षशा लेने ने ते फिर साच जानी, जे डा काम तेनो उन्दाएना उ काम तो अपना करना कर, प्रेम दे nat casual कर पावना दे nat casual कर उकाम केड़ा वैच दा सुजान रही केंदा महराज किदर नु जावां देहा साख दा सद्गुरु ने क्या सुझान रहा है जितर नो तेरा मू उतर नो चले आजाए उदा मुझचड़दे वाड़े पासे नो सी उकीरत पूर सहव दे नेड़े जाके रहन लगया उथे जाके उने एक निकाजे टकाना बना लेया उथे खलकत दी सेवा करन लगया लोको दे को दवाई लेन वास्ते हैं लोको दे को आपना इलाज करवाउन वास्ते हैं लोकान दा इलाज करता लोकान दवाई देन दा लोकान ठीक करता पामीय के अजडे समेंदर वी एदांदे वैध एदांदे डोक्टर हागए है जीन मानमता दे पढ़े वास्त इ लाज करके उन्हानो ठीक करंदा जतन कर दे है पर खिमा करदे हुजई जी अजडे समेंध जो बतांध होए जीन केवल ते केवल माझ मता नो लुटंते लगे होे लोकानिया کड़निया कड़ कड़ के वे जगे होे चंगे पड़े मलोक नो होसपीटलांदी वच लटा के जीर-जीर की होना दे अंग कड़ दे जान्दे पैसे आ दी खातर लोकान वटे आ जारे कई कुष खुंदा कई आज दी लोट एदान दिये सुजान राए साचमुच मनुखता दी सेवा दे विच लग गया इतियास केंदा शे साल उने उते रहके लोकान दे उपर एपड़े दा कम किता लोकान दुखा दिती लोकान ठीक किता आज एक किसे बंदे ने आणकी खबर देती कहन लगे सुजान राए जिस गुरू नो रोज जापदाएं जिस अननद पर वाले गुरू नो तो रोज जाद करदाएं आज उस गुरू ने एस इलाके देए वेज चर्न पाउन वास्ते होते सुजान राए बड़ा परसान होया अज गुरु गोबन सिंग महराई जी दे दर्शन नसीब होनगे ये थे सेवा कर दिया किना समा बतीत हो गया जदो गुरु गोबन सिंग महराई दे आउन दे तियारी होई उस वक्त एक माता आन के सामने तड़ दी होई आख़दी है कहने लगी मेरे नाल चल वैद मेरा पुतर बहुत गुमा रहे सुजान रहे दुबदा दी वे चिफा सगया की करां गुरु गोबन सिंग महराई दे दिदारे करने है जाए इस माता दे नाल जाकर इस दे पुतर नो ठीक करां फिर मान वे चिख्याल आया बुरु गोबन सिंग महराई ने आपी दे के ऐसी खलकत दी सेवा करनी है फिर पहला खलकत दी सेवा कर लिने चाहिए डूले हुए मांदे नाल सुजान राई उस माता ने नाल तुर्पया जाके उस दे पुतर नो दुआ दिती बहुत समा लग गया मानवीच ख्याल करदा सोचदा उन्दा केंदा हौनते गुरु गौबन सिंग होके वापस चले के उनके होनते गुरु गौबन सिंग महराज संकता नो दर्शन दे के वापस चले के होगे है जदो आपने उस टकाने आपने उस चौंपड़ी दे कोल पहुंच जिते उरइंदा से देखे हैं लोकां दा बहुत वड़ा कट है बड़ी बड़ी पीड है के अंदर लगदा कोई नमा मरीज आया होगे का लगदा किसे तगड़े परवारता आया होगे का जिड़ा लोकां दा इना ही कट है पीड़नों जीर दियां जीर दियां सहजे सहजे आपने उस टकाने दे उपर पहुंच या ते की तकदा है के उस दे उस टकाने दे उपर साइब सत्गुरु गुरु गोवन सिंग महराज बराजबान साथ दर्शन कीते चरना दे उपर डिक पया कहने लगे महराज मैं ते सुचे ऐसी के मैं उस बचे दी जान पचौन वास्ते चले आगया आप जी चले गे होगे और महराज तुसी बड़ी किर्पा किती है गुरु गोवन सिंग महराज जी ने सुचान राए नो अपनी शातिना लाके प्रेम देखे किया चैन लगिया सुचान राए जी तूं खलकती सेवा करता पया सी ते फिर एक एमे हो सकता कि गुरु गोवन सिंग ते नो दर्शन की आदे पिना वापस चले जाता है एक के में हो सकता है गुरु गोवन सिंग महराज ने सुचान राए नो फिर जदो अमर्ध त्यार होया सत्गूरु ने सुचान सिंग्सुजा जता और उनुं सिखी दे परचार वास्त इ महराज ने ने निये तके का आगरे दी तर्थी है आगरे दी तर्थी दे उपर औरंग जेवदा दरबार लगा हुए है उस दरबार दे वेच पुरान दी आयत पड़ी गई जे में गुरुगरंस हमाहराई दे वेच अपने श्लोक पड़ी है ये दा पुरान दी आयत आयत पड़ी है कुरान दी उस आयत दे अर्थ के ते वक वक विद्वाना ने वक वक काजिया ने, फिलोसपरा ने, स्कॉलरा ने और रंग जेबनों ए अर्थ पसंद नी रहे जन्दा गल बनी ने दरबार खार्ज कर दिता गया किने कल फिर इसे आयत दे उपर विचार कुई अगला दिन होया, फिर सारे विद्वाना ने उस आयत दे आपने अपने तरीके नाल अर्थ कीते अज अर्थ करनवाले आंदे विचे सब तो अखीर दे उपर बोल दाए शहजादा मौजम जेड़ा औरंग जेब दा पुता ने है जदो शहजादे मौजम ने अर्थ कीते थी ओबाक माल साथ औरंग जेब नो बड़े पसंद आए उस वक्त औरंग जेब आख़दा आए कैने लगे अपुतर ते तू मेरे ये किन्नी के लियाक तदा मालक है मैनू पता है ये अर्थ तू ने कर सकता दस अर्थ कीते किसे ने है सहजादे मौजम ने किया कैने लगे ये अर्थ मैनू मेरे उस्ताद ने पढ़ाए कैन्दा तेरा उस्ताद कौन है उस्ताद एक हिंदू है कैन्दा मेरा उस्ताद एक सनतनी हिंदू है आउरंग जेब के लगे के दा और अउरंग जेब दा राज हो वे ते ओडे राज वेचे कहंदू अईना वड़ वड़ा वे उन सथ दिना दे अंदर अंदर जहां दे इसलाम दे विच लेके अंदा जाए जहां फिर कतल कर देता जाए एक गैर मुसल्मान इना विदवान नहीं होना चाहिए यह विदवान कौन है इना दे जनम 16-23 दे विच घजने दी तर दीते होया हो थो चल देयां चल देयां शेजादे मौजम तक पहुंच गए इनन सेखते आस्वेच बड़े सतकार देनाल पाई नंदलाल जी किया जाता है शेजादे मौजम ने आनके किया उस्ताज जी अन होनी हो गई मेरे पिता और अरंग जेव ने हुकम जारी किता है गतल किता जाएगा जाएं इसलाम चले आनदा जाएगा सुकॉलर से विद्वान से परेद नी से के मौध को नो डरता नी से डर क्या है कहन लगिया होना शेजादे मौजम ने आप अपना उड़ा दे के आगरे दे किले बिचो दोड़ा के उन्हों कहन लगिया के जाएगा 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 ज सिंग महराज न अब वद नेर ता पाइनांध लाल जी ती होगी। क्यों सिंग महराज दे दरवार अंदर। पाइनांध लाल जी लंगर दी सेवा लेंदी है। जी ती बाकी दे लंगर चलती सान drops है एक लंगर पाइनांध लाल सी एक दिन रात दे वक्त गुरुगोविन सिंग महराज ने अपना प्यस बदले आए प्यस बदल के सद्गुरु ने सारे लंगरां दे विच जाके जग इता के लंगर दे प्रबंद की में चाओता है जदो एक जातरी दे रूप विच जाके सद्गुरु ने लंगर दी मांग केती किसे ने क्या होनते रात होगी यह लंगर मस्ताना हो गया किसे ने क्या दिने होना जी किसे ने कोज बोल लिया किसे ने कोज बोल लिया जिसो पाई नंदलाल साहीब जी दे लंगर विच गए पाई नंदलाल साहीब जी ने बठा किकेBoy तुसी बैठो मैं हुणे परबंद करदा हाँ पाई नंदलाल साहीब जे ने जिदो भर लंगर शिकाया सद्गुरू नो अगला देट चड़ए महराज ने सद के क्या कहने लगे जदों को रात नों में आ जावे ये तोड़ा जवाब नहीं होना चाहिए कि तो यह नहीं लेड़ दो आए और सद गुरु ने पाई नंदलाल साथ लंगर दी तरीफ की ती गुरु गोबिन सिंग महराज वास्ते रोज पाई नंदलाल आपने हथी परशादा लेके आए गुरु गोबिन सिंग महराज शक्ते पाई नंदलाल पोल खड़ दे एक दिन एक कटना कट गई पाई नंदलाल साथ गुरु गोबिन सिंग महराज वास्ते परशादा लेके आए गुरुगोबन सिंग महराज परशादेनों शक्डे पैसाने शक्डे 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 इन जिरनों एक कुकर आण के समने बैठ गया कुता आण के बैठ गया सुबावग के साथे करांदे विच कोई परशादा शाकदेयां उक कर आ जावे थे बंदा बुर्की तोड़ के पादन दे ऐसा ही होया गुरु गोबन सिंग महराज ने आपने मुवार का हथां देनाल एक गराई तोड़ी एक बुर्की तोड़ी ते उस कुत्ते वालों सुट पर बुर्की लेके चले गया पाई नंदलाल साथ अपनी अखां देनाल इस सारा कुछ वेख दे रहे अगला दिन चड़े आगे रोज पाई नंदलाल जी अपने हथी परशादा लेके अधर से आज की सिखने आणके महराज दे सामने परशादा रख्या साहत है गुरू कुच अ लगये लिगे नंदलाल नि आये वो गुरू का सिख कहन लगया कि अन्दा महराज उलंगर दे विच के दरी बिजी सन उनने मेरे हर्थी परशादा पेज़ देगा गुरू गोबन सिंग महराज परशादा शकना रंब कर देने कल जेस टाइम जेस समें दे नाल जेस जगा दे उपराण के एक कूकर बैठ के यासी, यकुता बैठ के ऐसी अच उसे समें नाल आणके, उसे जगा दे उपराण के पाई ननन्दाल बैठ के गुरू गोबन सिंग महराज मुस्करा के कएन लगे कें देन नvलाल, इन्हीं दूर क्यों बैठे हो, इन्हीं मेरे कौल आवो ना नंदलाल इनी दूर क्यों बैठे हूँ अज तुसी मेरे वास्ते पर शादा लेकि क्यों नहीं आए सेख दे हतीं क्यों पे इस दित्ता कारण की है जे आए हो इनी दूर बैठ गे गुरु गुबन सिंग महराज आप उठ देने उठ के नंदलाल नो ठूंदे ते कारण पुछ दे नंदलाल अखांदे वी जो नीर वहा के फुर्क दे हुद गुला नाल कैन लगया केंदा सत्गरू कालवी आप जी पर शादा शाकटे सी मैं कोल खड़ा सी आई थे एक कुकर आया सी तुसी एक गराई एक बुर्की तोड़के उसे कुटे वालनु सुट देते महराज तानू ते कोई फर्क नहीं प्या हुएगा भार उसे कुटे दा लोग पर लोग सहुर गया होना है अज नदलाल भी कूकर बढ़ की आया से मैंनू से तुसी एक बुर की मैंनू भी पादी होगे पर तो अड़े हत्थांदी बुर की मैंनू नसीब नी भी गुरु गोबन सिंग महराज ने सिन्ने नाल लाके क्या नदलाल तेरी जगा ओस थांदी उपर नहीं है तेरी जगा गुरु गोबन सिंग दे सिन्ने दे वच्जवा सिन्ने एक देन पाई नदलाल सहीब नाल कुछ गुरु के सिख गुरु गोबन सिंग महराज दे नाल सातल जो द्रिया दे कंड़े कंड़े तुरे जा रहे सा तुरे जान्दिया गुरु गोबन सिंग महराज ने एक कौत कर जाया गुरु गोबन सिंग महराज एक पथर खड़ दे जोख के जोर दे सातलो जो दर्याव इचे सोट दे सोट के नाली सिखा नो पुछ दे कैन लगे इन दे सिखो पथर क्यों डोप गे सिख जुआब दे कैन लगे कैन दे महराज पानी हुड अओंदा है पथर पारावंदा है इस करके पथर पानी चे डोप जानता है थोड़ी जी दूर होर गये दूसरी वार फmeeर सत्गुरु ने ओही कौत कीता महराज ने दूसरी वार पथर चोगे कि पाानी दे विछ सोटेा सोटेके फिर कुछेया कि आरे Jurassic mã दॉप सिखने फिर को मा आफरा की हो तांद आ ही जवाव देता कैने माहराजा क्या जना गिasion पानी दोप देंदाए लोभा भी डोप जन adversत लोगे जना केवा लकड़ें पांदे सुभा ऑईडोपा हुआ गरुगोवन सिंग महराज थोड़ी दूर गय तिजी वार फिरो ही कौत को दोराया परहुने एक गल कैई सिखान उने पुछेया महराज ने पत्थर क्यों डुपया महराज ने आवाज देके किया नंदलाल पत्थर क्यों डुपया पाई नंदलाल चुपते है गुरुगोबन सिंग महराज ने दूसरी बार फेर किया कहने लगे नंदलाल पत्थर केंड़ो कुलिया नंदलाल खामोश है सत्गुरु जी रुक गे रुक के अपना मुखार बेंदर प्षानू करके कहने लगे कहने नंदलाल तेनू कुछ दा हाँ नंदलाल ने फुर्क दे हुए गुला नाला किया केंड़ महराज मैं पत्थर नहीं देखिया गुरु गोबन सिंग महराज केंड़े नंदलाल आँ सिखाने देखिया है सारे नू पता है मैं तेन वार पत्थर चुकिया तेन वार दर्या विचे सुटिया तेन वार पत्थर डुबे तो केंदा देखिया ने ना दलाल ने बजन के केंदे महराज मैंनु इक कोई गालदा पता है जेड़ा गुरु गोबन संग दे हता दे चो शोट गया दुबे गई दुबे गई दुबे गई उनु दुणिया दी कोई ताफ़ ने बजा सकते उनु कौण बचाएगा जेड़ा गुरु गोबन संग दे हता दे चो शोट गया सद्गु दी पावन बानी है अपा रोज पड़ देना महराज केंदे ने ऐस संसार वी जेड़ा ना ये मोद एक चिकड़ है इस समुंदर है इदे विच आगवी है इदे विच पाणी मी है महराज केंदे मोद इस चिकड़ विच बंदे को तुर्यानी जानदा पैर फस जानदा है माराज केंदे मैंनों कुछ के देखो मैं अखा नाल वेकदाएं बातानी किन्ने डूबगे इस संसार से अंदर बेचे ते तसरवर रहे पहले निवासा पानी पाव पतने है कि या पंकज मोह पाग नहीं चाला है हम देखाता है डूब ये रहे माराज केंदे मैंनों कुछ किन्ने डूबदे जा रहे जेड़ा गुरूदे हत्था में चुछ शुट गया वो डूबगे गवनों कोई नहीं तार साथ गुरु गोबन सिंग महराज मुस्करा के केंदे नादलाल तूँ कुछ मागले नंदलाल जी केंदे महराज मैंनों कुछ देना चूंदे हो देखो जेड़ा एक विदवान मौत तो तरता होया और अंगजेब दे दरवार वे चूंता उड़िया गुरु गोबन सिंग महराज दे दरवार वे चाया ओ विदवान के रहे है केंदे महराज जे देना चूंदे हो ये दे दे हो जेस देन नंदलाल मर जाए एदा स्रीर जेड़ा अनंद पूर सहब दी तरती ते अगन पेट कर देता जाए ओ उस देन हवा नुक वे खमोश हो जावे हवा चले ना महराज केंदे आग के ता दी मांग होई स्वावी ते उड़ा वी जाए इस वावी तो ड्त चर्ना दी वे जाएनी चाहे दी है मत्य ते लोग केंच ज़िड़ा सारी जिंदगी गुरू गोबन सिंग दे दर बार दगुक्र बनके रहा होई ते ओ अंतम समय हो दी स्वा बार लोकां दे पैरांते रोल दे फिर दी होगे यह नहीं हो सकता सत्गुरु दी बाणी अंदर भी पावन बच्छन महराज केंदे ने बाबा फरी सेब दी रसना तो फरीदा बार पराए बैसना साइं मुझे न दे जे तुम एमेराक से जीओ स्रीरों पे जे तुम सत्गुरु ने सिखांदी बड़े आई की तीना दी दे पाई गुरदास भी ने एक बच्छन क्या कहने लगे कि सिखांदी मैं इनी को जादी बड़े आई करता हां के मैं चोना हां मेरे तान दे तोटे तोटे कर देते जान उना तोटे या नू चकी विच पी देता जाए मैं चोना हां उना तोटे या नू आग दे विच साड़ के राख बना देता जाए और ओ बनी हुई राख मैं हवा दे विच उडा देया दे किदर नू डावाँ पाई गृदा सवकें दे उन राहां दे उडादियां जड़े राहां दे रहाई इंचाल लगे गृूदे सिखाने गृुदर वार विचाू नक सिखलो सागलांग रोम रोम कारा काट काट सिखने के चर्न पारवारिया है अगने जलाए फंपीसन बसाए ताहे ले उड़े पवड़ होई अनक परकारिये जातकात सेख पागत अरे गुर पंथ प्रात ताहू ताहू मारक मैं पासम कोडारिये तहे पादपाद के चर्नली वलागी रहे दया के दे आलम होई पतते उड़ारिये केंदे सच एया है के दे गुरू दे सिखांदे चर्ना ना रशू के मेरे पततता उड़ार होजावे